मैं सबसे पहले दिल्ली के लोक्तुरीय मुख्यमंत्री आमादमी पार्टी के नेता मेरे गुरू अर्विंद केजरीवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिनों ने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरोसा किया ये सिर्वाम आदमी पार्टी में हो सकता है अर्विंद केजरीवाल जी के नेतरत्व में हो सकता है कि एक फर्स टाइम पॉलिटिशिन एक राज्य की मुख्यमंत्री बना मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ शायद किसी और पार्टी में होती तो चुनाव की टिकेट भी नहीं मिलती लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने मुझे भरोसा किया मुझे विधायक बनाया, मुझे मंत्री बनाया और आज मुख्यमंत्री बनने की जिम्मेदारी भी है मैं खुश हूँ कि अर्विंद केजरीवाल जी ने मुझे इतना भरोसा किया लेकिन जितना सुक आज मेरे मन में है आज उससे बहुत ज़्यादा दुख भी मेरे मन में दुख इसलिए कि दिल्ली के लोक्त्रीय मुख्यमंत्री मेरे बड़े भाई अर्विंद केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रहे है मैं आज ये जरूर कहना चाहती हूँ आम आदनी पार्टी के सभी विधायकों की तरफ से दिल्ली की दो करोड जनता की तरफ से कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंत्री है और उस मुख्यमंत्री का नाम अर्विंद केजरीवाल है भारतिय जनता पार्टी ने पिछले दो साल से अर्विंद केजरीवाल जी को परिशान करने की उनके खिलाव शड़ियन पर रचने की कोई कसर नहीं छोड़ी एक ऐसा आदमी जो अपनी I.R.S. कमिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था एक ऐसा आदमी जो एक नई पुलिटिकल पार्टी से पहली बार चनार लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था एसे आदमी पर एसे इमानदार आदमी पर भार्टी जनता पार्टी ने भष्टा चार के आरोप लगा जूटे केस किये फरजी केस किये अपनी एजनसीज एडी को सी बी आइकोन के पीछे छोड़ दिये उनको जूटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा आखिर कर सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें जमानत दी और सुप्रीम कोर्ट ने सिर्व उनको जमानत नहीं दी सुप्रीम कोर्ट ने केंदर सरकार के मूँ पे तमाचा मारा उनकी एजनसीज के मूँ पे तमाचा मारा उन्हें कहा कि इनकी एजनसीज केंदर सरकार की एजनसीज एक किंज्रे में पैद कैद तोते की तरह हैं और अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी गलत थी अगर अर्विंद केजरीवाल जी की जगा कोई और मुख्यमंतरी होता कोई और नेता होता तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठने के बारे लेकिन अर्विन केजरिवाल जी ने वो किया जो आज तक इस देश का इतिहास सो छोड़िये शायद दुनिया की इतिहास में किसी नेता ने ना किया हो उन्हों ने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का फैसला काफी नहीं है मैं जन्ता की अदालत में चाहूंगा जब दिल्ली की जन्ता मुझे कहेगी कि हम तुम्हें मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं जब दिल्ली की जन्ता कहेगी कि तुम इमानदार हो तब मैं मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठ हूँ मुझे नहीं लगता कि हमें लोक्तंत्र के इतिहास में ऐसा कोई त्याद का उधारन मिलेगा जो आज अर्विन केज्रिवाल जी ने देश के सामने रखा दिल्ली भर में लोग बहुत दुखी अर्विन केज्रिवाल जी के स्टीफ़े से कर शाम मुझे एक बुज़र्ग महिला मिली जब उन्हें खबर मिली थी कि अर्विन केज्रिवाल जी ने इस टीफ़ा दे दिया है वो रोने लग गई उन्होंने कहा कि वो मेरे बेटे की तरह है उसको इतना परेशान किया है उसको इतना परेशान किया उसके जूटे केस लगाए और उन बुज़र्द महिला ने कहा कि मैं घर घर जाओंगी मैं घर घर जाके लोगों को कहूंगी कि मुझे अपने बेटे को ही मुख्यमंतरी बनाना है तो आज सभी दिल्ली वाले ये प्रण ले रहे हैं सभी दिल्ली वाले इतने गुस्सा हैं भारतिय जंता पार्टी के शड्यंतर से नाराज हैं और अपने बेटे अपने भाई अर्विंद केजरी वाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंतरी देखना चाहते हैं क्यूं देखना चाहते हैं दिल्ली वाले अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से मुख्यमंत्री क्यूंकि उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवाल ही ऐसे इमानदार मुख्यमंत्री हैं जिनकी वज़े से उन्हें फ्री बिजली मिली उन्हें पता है कि अगर अर्विंद सरकारी स्कूल बदहाल हो जाएंगी। उनको पता है कि अर्विन्ट केजरीवाल जैसे इमानदार वेक्ती अगर मुक्यमंत्री नहीं रहे तो जो हस्पतालों में, सरकारी हस्पतालों में अच्छा इलाज मिलता है, मुस्द दवाईयां मिलती हैं वो बंद हो जाएंगी। उन उन्होंने देखा है कि भारतिय जनता पार्टी की 22 राज्यों में सरकार है किसी एक राज्य में दी वो फ्री बिजली अच्छे स्कूल अच्छे हस्पताल महला क्लिनिक फ्री बस यात्रा नहीं दे पाते हैं और एक इमानदार अर्विंद केजरीवाल है जो दिल्ली के लोगो के विधायक और मैं अगले कुछ महीनों तक चुनाव तक मुक्यमंत्री होने की नापे अब एक ही उद्वेश से काम करेंगे कि हमें अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुक्यमंत्री बनाना है जब तक मैं इस बड़ी जिम्मेदारी को संभाल रही हूं मेरा नेक ही मकसद रहेगा मुझे पता है कि भार्तिय जन्ता पाटी अपने एलजी साहब के त्रू दिल्ली वालों के खिलाफ शडियंत्र रचे कि मुझे पता है कि वो दिल्ली वालों की फ्री बिजली रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो दिल्ली वालों के हस्पताल म मेरे पास है मैं दिल्ली की लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूँगी और अरवन केज रिवाल जी के मार्ग दर्शन में दिल्ली की सरकार चलाओं। मेरा अपने सभी कारेकरताओं से, सभी विधायक साथियों से, दिल्ली के लोगों से बस एक ही अनुरोध है। आप मेंसे कोई मुझे बढ़ाई मत दीचिएगा आप मेंसे कोई मुझे माला मत कहनाईएगा क्योंकि मेरे लिए और मुझे लगता है सभी दिल्ली वालों के लिए ये एक बहुत दुख की घड़ी है कि दिल्ली के चहेते मुख्यमंत्री को आज में आज इस्तीफा दिया है मैं एक बार फिर अर्विन के इज्रीवाल जी का धन्यवाद करती हूँ जो उन्होंने मुझे भरोसा दिखाया है और मैं दिल्ली के लोगों की तरफ से फिर से एक बार ये कहूँगी कि वो जल्द ही आने वाले चुनाव के बाद अर्विन के इज्रीवाल जी को अपना मुख्यमंत्री देखना चाहिए